डियर स्टूडेंट, आप लोगों को पहले से पता है कि जैसे english के लिए और मैथ के लिए हम लोग का यूट्यूब चैनल है और यूट्यूब चैनल का नाम english के लिए आर एस english era है और मैथ के लिए कुमार सौरभ क्लासेस 2.2। तो ये दो जो चैनल है इस पे आप सभी जुड़े हुए हैं, बहुत लोग जुड़े हुए हैं और जो नहीं जुड़े हैं उनसे यही कहना है कि आप लोग चैनल से जुड़ें और चैनल पे डाले गए वीडियोज़ को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारे चैनल पे जो आर एस english era है वहाँ पे आप टेंथ क्लास तक के और ट्वेल्थ क्लास तक के english सब्जेक्ट को पा सकते हैं, विथ सोशल स्टडी सब्जेक्ट को भी पा सकते हैं। और जो आपका कुमार सौरभ क्लासेस 2.2 है वहाँ पे आप टेंथ क्लास तक के मैथ का सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो आप सभी जो भी अभी तक नहीं जुड़े हैं हमारे चैनल से जुड़े। इस चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहूँगा, हालांकि अभी मैं ये अपना स्टेटमेंट दे रहा हूँ, हमारे स्टेटमेंट के बाद सौरभ सर भी वीडियोज़ में लाइव होंगे या वीडियोज़ में आएंगे वो, और बच्चों के लिए कुछ बातें वो भी रखेंगे। हालांकि मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पिछले वीकेंड में प्लस टू का रिजल्ट आया हुआ है और मैट्रिक का रिजल्ट दोनों टेंथ का, जो जो प्लस टू और टेंथ का रिजल्ट आया तो उसमें बहुत सारे बच्चे को ऐसा देखा गया कि थोड़े कम मार्क्स जो गेटर थे वो थोड़े से मायूस थे, नाराज़ थे और पार्टिकुलर हम लोगों ने बहुत बच्चों से मिला भी और उन्हें हिम्मत भी दिया, उन्हें समझाया भी कि ये मार्क्स डजेंट मैटर, मार्क्स कभी मैटर नहीं करता है। आप अपने विजडम को बढ़ाएं, आप अपनी टेक्निक को बढ़ाएं, आप अपने जो कोलाबोरेटिव एजुकेशन होता है, इंक्लूसिव एजुकेशन होता है, इन सभी चीज़ों को बढ़ाएं। टेक्निकल हैंडेड जो सोचने का होता है उस सभी चीज़ों को देखें और आगे बढ़ें। पढ़ाई कभी रुकनी नहीं चाहिए। उसके लिए हमारा जो यूट्यूब चैनल है और जो हमारा संस्थान है, एजुकेशनल संस्थान जो इंस्टीट्यूट है, वो तत्पर हमेशा बच्चों के बीच में रहता है और हमारे यहाँ किसी तरह का इशू नहीं होता है। हम लोग गरीब बच्चों पे भी या जो बच्चे पढ़ने में कमज़ोर है उनके लिए भी अलग से फैसिलिटीज़ और टाइम भी देते हैं और अपने बैच को ऐसे रन कराते हैं। तो विशेषकर प्लस टू वाले बच्चों से, क्योंकि उनके पास अभी मौके जो होते हैं ग्रेजुएशन करने के लिए, और यहीं से उन लोगों के लिए जनरल कंपटीशन, कम्पिटिटिव फाइट करना, बैचेस करना और बहुत सारे लाइफ के स्ट्रगल क्लासेस करने होते हैं। तो प्लस टू वाले खासा ध्यान दें कि जिनका प्लस टू पास आउट हो चुके हैं, जिनका प्लस टू अच्छा रहा, वो अब ग्रेजुएशन की तैयारी के साथ साथ कम्पिटिटिव लेवल की भी प्रिपरेशन करना शुरू कर दें। <coughs> और जो अभी इधर हाल फिलहाल में रिसेंटली टू थ्री डेज लेटर वो जो टेंथ का रिजल्ट आया है उसमें भी बहुत ऐसे बच्चे को देखा गया कि कुछ बच्चे नाराज़ और मायूस थे, उन्हें भी समझाया गया क्योंकि उनके पास तो अभी लाइफ पड़ा हुआ है, तो वो ये ध्यान ना दे कि मैं सेकेंड डिविजनल हूँ या थर्ड डिविजनल हूँ और कोई नहीं पढ़ने वाला या फिर मेरे से कम जानने वाला फर्स्ट डिवीजन कैसे आ गया। डजेंट मैटर कि वो फर्स्ट कैसे आया, मैटर ये करता है कि आप नॉलेज को कितना डिस्क्राइब कर पाते हैं किसी के सामने, आप नॉलेज को किस बेस पे किसी को बता सकते हैं और किसी के सामने आप कैसे बात कर सकते हैं, क्या आपका एजुकेशनल स्टैचू है, ये सभी इंपॉर्टेंट होता है। तो मैट्रिक वाले के पास अभी तो प्लस टू के लिए समय है, वहाँ पे वो अपने लाइफ को देखें और अपने मनपसंद सब्जेक्ट को या जिसमें उनकी रुचि बनती है उस सब्जेक्ट को लें। और प्लस टू वाले ग्रेजुएशन विथ वो अपना आगे की जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी होती है वो सब अपना तैयारी कर दें इस तरह से। और मैं लास्ट लास्ट में एक बात और कहना चाहूँगा कि जो हमारा इंस्टीट्यूट चलता है, वो इंस्टीट्यूट का जो लोकेशन है वो अगले मैं कह लूँ कि मिडिल ऑफ अप्रैल में इन फ्रंट ऑफ हनुमान मंदिर जो शिफ्ट होगा, मैं इसका अलग से वीडियो लेके आऊँगा और इसके थोड़े से प्रचार प्रसार भी होंगे या फिर जैसे भी होगा मैं आप लोगों के बीच में इसको रखूँगा। लेकिन जो जो उसका लैंडस्केप है वो मैं बता रहा हूँ कि जो इन फ्रंट ऑफ हनुमान मंदिर के सामने इसका ये होने वाला है। इसके लिए विशेष डिटेल्स जानकारी दी जाएगी। और मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं अपना बात ख़त्म कर रहा हूँ तो यहाँ पे सौरभ सर भी आएंगे और अपने मार्फत अपने से वो बच्चों के बीच में थोड़े से मोटिवेशनल को इम्प्रूव करेंगे कि बच्चे क्या करें आगे, किस तरह की पढ़ाई करें। वीडियोस को समझें और साथ दें। Thank you, thank you for watching.